हलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको यह बताने वालों की कैसे आप अपने वीवो X90 Pro Android वाइल फोन में आप जोए एक्ट्र डिम सेटिंग को आपना यूज कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह एक्ट्र डिम सेटिंग जोए काम कैसे करती है आज की इस वीडियो में आप आपको डीटियल में जानकारी देने वालों तो चलिए यहां पर यह वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने वाइल फोन में सेटिंग पेज ओपन करना है ठीक है सेटिंग पेज को ओपन कर लीजे सेटिंग पेज में आपको नीचे ओप्शन मि extra dim के name के उपर यह आपको tap करना है तो आपका extra dim का page open होगा, इसमें आपको नीचे की side make screen extra dim के ठीक सामने आपको बटन दिखाई दे रहा है, इस बटन को tap करके setting को on करना है, ठीक है, इस setting को on करने से पहले मापको एक बात बता रहेता हूं, देखिए मेरे mobile phone की screen की light है इसकी light जो है वो dim हो जाएगी, मतलब आदी हो जाएगी, आप ध्यान से देखिए, ठीक है, इसकी light dim हो चुकी है, आप यहाँ पर जो है नीचे की साइड यह intensity का option देख रहे है, तो देखिए इसका color जो है, और भी जादा dim हो चुका है, light जो है और भी जादा dim हो चुकी है, ठीक है, तो यहाँ पर इस pointer को अगर आप brighter की तरब लेके जाएगे, तो इसका color जो हलका-लका white हो जाएगा, मतलब पूरी तरह की सा white तो नहीं होता है, लेकिन extra dim का यहाँ पर हलका सा black पन रहता है, तो यह setting जो रहा है, इस तरीके से आप यहाँ से adjust कर सकते हैं, extra dim setting को, ठीक है, अब मैं आपको extra dim setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका भी बता देता हूँ, आपके mobile phone में, इसके लिए आपको mobile phone का setting page फिर से open करना है, setting page में आपको सबसे उपर यह search icon सेलेक्ट करना है, और यहाँ पर आपको search bar में setting का name आपको टाइप करना है, extra dim, ठीक है, इस तरीके से, तो आपको नीचे की side ने यह option show हो जाएगा, इससे select करना है, ठीक है, इससे क्या होगा, आपका mobile phone आपको directly setting में लेकर आजाएगा, तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया, इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में,